न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty के बारे में। Nifty का हम monthly chart, weekly chart, day chart plus 15 minute chart पे एनालिसिस करेंगे कि किस तरीके का प्राइस एक्शन Nifty के अंदर बना हुआ है और साथ ही साथ जो यूएस मार्केट में सेल ऑफ चल रहा है वो सेल ऑफ में Nifty में जो बड़ा ब्रेकडाउन आया है तो उसके कितने टारगेट खोलेंगे इसको भी हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझेंगे यहाँ पे कि किस तरीके का डाटा Nifty का बना हुआ है और साथ ही साथ हम Nifty का monthly chart, weekly chart, day chart और 15 मिनट चार्ट को एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके का प्राइस एक्शन Nifty के अंदर बना हुआ है और ये जो ब्रेकडाउन आया इस ब्रेकडाउन के कितने टारगेट ओपन हो रहे हैं इसको भी हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम ऑप्शन चेन डाटा देखें यहाँ पे, तो जैसा कि देखो अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यूएस मार्केट की अगर बात करें यहाँ पे, जैसा कि उसमें छः परसेंट की गिरावट हमें परसों के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली थी और कल भी करीब करीब 100 पॉइंट डाउ जोन्स और नैस्डैक करीब 180 पॉइंट गिर के बंद हुआ है। तो अगर हम नैस्डैक का पूरा कैलकुलेशन देखें तो नैस्डैक अगर देखा जाए तो कितना गिर चुका है इसको हम अंडरस्टैंड करते हैं, हिस्टोरिकल लेवल पे जाते हैं और मंथली में देखते हैं तो आप देख सकते हो लास्ट मंथ में तेरह परसेंट गिरा था और इस मंथ में करीब डेढ़ परसेंट नीचे दिख रहा है। ठीक है, तो टोटल अगर हम मिलाएं तो करीब करीब आपका पंद्रह परसेंट के आसपास नैस्डैक डाउन है। तो Nifty में अभी सिर्फ चार से साढ़े चार पाँच परसेंट की गिरावट आई है, तो अभी भी Nifty में जगह है तीन से चार परसेंट गिरने की। तो उसको हम अंडरस्टैंड करेंगे कि कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा Nifty के लिए जहां तक Nifty जा सकता है। तो सबसे पहले ऑप्शन चेन डाटा में देखें तो यहाँ पे Nifty की क्लोजिंग आई थी सोलह हज़ार चार सौ पे, तो सोलह हज़ार चार सौ के लेवल से अंडरस्टैंड करते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले सोलह हज़ार पाँच सौ का लेवल जहाँ पे कि आपको तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है कॉल साइड पे, और सोलह हज़ार चार सौ की कॉल पे भी करीब करीब बाईस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। पुट साइड पे बात करें सोलह पाँच सौ की पुट पे अठारह लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और सोलह चार सौ की पुट पे करीब छब्बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। सोलह तीन सौ की कॉल की बात करें तो सात लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे कॉल साइड है और पुट साइड पे करीब बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि आपके लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है नीचे की साइड पे वो सोलह तीन सौ है। सोलह तीन सौ ब्रेक होता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट Nifty का सोलह हज़ार एक सौ पचास का यहाँ पे खुलता हुआ दिखाई देगा। ये ऑप्शन चेन डाटा में क्लियरिटी हमें दिख रही है और सोलह पाँच सौ पे जिस तरीके से कॉल राइटर ऐड हुए हैं तो जब तक सोलह पाँच सौ नहीं निकलता तब तक हमारे पास यहाँ पे बाइंग के लिए कोई अपॉर्चुनिटी नहीं रहेगी। सोलह हज़ार पाँच सौ निकलेगा तो हम सोलह हज़ार सात सौ तक के लिए बाय करके काम कर सकते हैं। एक बार यहाँ पे कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग की मदद से या फिर फ्रेश बाइंग की वजह मदद से Nifty सोलह हज़ार सात सौ तक जा सकता है। ये पॉइंट हमें क्लियरली यहाँ पे समझ में आने चाहिए। ठीक है, इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं चार्ट पे और चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं कि Nifty का चार्ट कैसा दिख रहा है।
तो सबसे पहले Nifty का मंथली चार्ट लगाते हैं। तो मंथली चार्ट में ये देखो पिक्चर क्लियर दिख रही है हमें कि नेगेटिव व्यू बन रहा है। क्यों बन रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये एक नेगेटिव कैंडल बनी, ठीक है, और फिर ये पॉजिटिव कैंडल, फिर ये नेगेटिव कंसोलिडेशन कैंडल और फिर ये एक और नेगेटिव, देन हम नीचे गिरे, नीचे से हमने एक पुल बैक दिखाया और फिर ऊपर से अब दोबारा से नीचे फॉलो अप करते हुए आ रहे हैं। तो अगर थोड़ा सा प्राइस एक्शन आप देखोगे तो किस साइड पे बन रहा है, मंथली चार्ट पे नेगेटिव साइड का इंडिकेशन यहाँ पे दे रहा है। और अगर हम इस लो के नीचे क्लोज हो गए तो ये कंफर्म हो जाएगा और फिर हम अराउंड पंद्रह हज़ार तक ईजिली गिर सकेंगे, ठीक है। मंथली चार्ट पे ये पिक्चर हमें दिखाई दे रही है। अब वीकली चार्ट को अंडरस्टैंड करें तो वीकली चार्ट पे आप देखोगे तो वीकली चार्ट पे क्या हो रहा है इसको भी अंडरस्टैंड करते हैं। तो वीकली चार्ट पे आपको क्लियरली यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऊपर के लेवल पे आपके पास एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। उस रेजिस्टेंस को आप हमेशा मार्क करके रखिए क्योंकि ये रेजिस्टेंस इतनी जल्दी ब्रेक नहीं होने वाला है, ठीक है। ये रेजिस्टेंस इतनी जल्दी ब्रेक नहीं होगा, ये रेजिस्टेंस ग्लोबली कोई बड़ा इवेंट होगा तभी ब्रेक होगा, अदरवाइज़ ये इस लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करेगा, यानी अठारह हज़ार आपके लिए अब स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। अब नीचे की साइड पे आपके पास जो इम्पोर्टेंट टारगेट है वो है आपका पंद्रह हज़ार छः सौ चौरासी का, जहाँ तक Nifty गिर सकता है, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे क्लियर पिक्चर दिख रही होगी, ठीक है। तो वीकली चार्ट पे क्या हो रहा है, वीकली चार्ट पे आप देख रहे हो हमने एक वीक यहाँ पे ऊपर क्या किया, एक कंसोलिडेशन कैंडल बनाई, फिर हम गिरे, फिर हमने गैप डाउन करके कंसोलिडेशन किया, फिर हमने अनदर ट्रेडिंग सेशन कंसोलिडेशन किया वीक का, और फिर उसका ये ब्रेकडाउन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इस ब्रेकडाउन का टारगेट क्या कितना हो सकता है आपका, सोलह हज़ार तक का इजीली टारगेट हो सकता है, यानी सोलह हज़ार एक सौ चालीस तक Nifty इजीली गिर सकता है, कोई फर्दर गिरावट यहाँ पे आती है तो ये टारगेट आपके लिए ओपन हो जाएंगे। और एक बार सोलह हज़ार के नीचे गए तो फिर आपको पंद्रह हज़ार सात सौ तक का यहाँ पे एक गिरावट यहाँ पे देखने को मिलेगी, यानी कह सकते हैं हम दो से तीन ट्रेडिंग सेशन में एक हमें अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकती है। एक जब Nifty सोलह हज़ार के नीचे जाएगा तब, और एक जब Nifty अपने सोलह हज़ार तीन सौ पचास के लो को तोड़ेगा तब। तो ये दो ट्रेडिंग सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये जब भी आते हैं ट्रेडिंग सेशन, जैसे किसी भी ट्रेडिंग सेशन में Nifty सोलह हज़ार ब्रेक करता है तो आपके लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में सोलह हज़ार पंद्रह हज़ार सात सौ का टारगेट ओपन हो जाएगा, तो आप वो तीन सौ पॉइंट के टारगेट के लिए प्ले कर सकते हो, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं डे चार्ट की। डे चार्ट पे कैसा दिख रहा है Nifty, उसको भी अंडरस्टैंड करते हैं।
देखो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर डे चार्ट पे अगर प्राइस एक्शन देखोगे तो आप ये नेगेटिव प्राइस एक्शन इंडिकेट कर रहा है क्लियरली। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये और पूरा, यानी यहाँ से इसने लोअर लो लोअर हाई बनाना स्टार्ट किया, फिर साइडवेज गया और उसका ब्रेकडाउन और फिर ये गैप डाउन ओपनिंग जो कि 16,400 की क्लोजिंग है। तो जब तक अब प्राइस एक्शन किसके ऊपर ट्रेड करना चाहिए, जब तक ये प्राइस एक्शन इसके ऊपर नहीं निकलता, यानी 17,400 के ऊपर जब तक Nifty नहीं निकलता तब तक स्ट्रॉन्ग बाइंग का तो कोई मूवमेंट बनेगा नहीं, ठीक है ना। हर ऊपर के लेवल पे बिकवाली ही आएगी, तो उसके लिए आप पहले से ही प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। किस लेवल पे बिकवाली आ सकती है वो होगा आपका अराउंड 16,800 का लेवल, जहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग सेल की अपॉर्चुनिटी दिखेगी। जब भी बाउंस बैक आता है आपको इस लेवल से एक कह सकते हैं कि सेल ऑफ देखने को मिल सकता है, ठीक है। इतना आपको डे चार्ट में यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं 15 मिनट चार्ट पे और 15 मिनट चार्ट पे एनालिसिस करते हैं कि किस तरीके से आपको मंडे का ट्रेडिंग सेशन में ट्रेडिंग करनी चाहिए। तो देखो 15 मिनट चार्ट पे सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सी अंडरस्टैंडिंग है, उसको आपको फॉलो करना है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको एक कंसोलिडेशन देखने को मिला था, ठीक है, और फिर ये एक गैप डाउन है। इस गैप डाउन की अगर हम बात करें तो इस गैप डाउन का जो जिस लेवल से गैप डाउन हुआ था वो था 16,670 का लेवल। तो कहीं ना कहीं अगर ये 16,500 के ऊपर निकलता है तो ये 150 पॉइंट का मूवमेंट आपको मिल सकता है। और अगर ये नीचे ब्रेक डाउन देता है तो नीचे का जो टारगेट है वो आपका खुलता है अराउंड, वो आपका है 16,140 का, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज़ पे फोकस रखना है कि ये इस चैनल के अंदर खुल के ये किस साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे रहा है। अगर ब्रेकडाउन दे रहा है तो 16,140 और 16,050 तक के टारगेट आपको नीचे Nifty दिखा सकता है। और अगर ब्रेकआउट दे रहा है तो ये लेवल स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, तो 16,700 हाईएस्ट टारगेट आपको मिल सकता है ऊपर की साइड से। वहाँ से ये दोबारा से एक बार प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो ये पर्टिकुलर पॉइंट आपको ज़रूर ध्यान में रखने हैं कि ये एक शार्प गिरावट के बाद एक गैप डाउन हुआ, गैप डाउन के बाद साइडवेज गया है मार्केट। हो सकता है मंडे का ट्रेडिंग सेशन भी साइडवेज हो जाए, देन आपको एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। इतना आपको यहाँ पे दिमाग में ज़रूर रखना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे ट्रेड लेनी है। नीचे की साइड अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो थोड़ा सा आप एग्रेसिव होकर सेल कर सकते हो, क्योंकि ग्लोबल मार्केट थोड़े से नेगेटिव है और हो सकता है आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाए। ऊपर अगर ये जाता है तो थोड़ा सा आपको क्या करना है, यहाँ पे कम क्वांटिटी में बाय करके काम करना है with the strict stop loss. ये चीज़ आपको दिमाग में बिल्कुल सेट कर लीजिए, क्योंकि ऐसा होता है कि अक्सर लोग ओवर ट्रेडिंग के चक्कर में ज़्यादा बड़ा लॉसेस कर लेते हैं, क्योंकि ये जो कंसोलिडेशन होता है, इस कंसोलिडेशन में सबसे ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग होती है, जिसमें कोई डायरेक्शन नहीं बनती है। इंसान को लगता है कि एज अ रिटेल ट्रेडर लगता है कि अभी मार्केट ऊपर चला जाएगा, अभी गिर जाएगा, बट मार्केट कहीं नहीं जाता है और उनको अल्टीमेटली टाइम वैल्यू की वजह से लॉस हो जाता है। प्लस साथ ही साथ जो छोटे मोटे शार्प मूव आते हैं उनकी वजह से उनको लॉसेस हो जाते हैं। ठीक है, ये पूरा Nifty का चार्ट की एनालिसिस थी जो मैंने आपको यहाँ पे शेयर करी है। अब Nifty करेंटली कितना गिर सकता है अगर उसके हिसाब से हम एस्टिमेट लगाएं तो नैस्डैक जैसा कि हमने देखा करीब करीब पंद्रह परसेंट डाउन है, तो Nifty को भी एक बार देख लेते हैं कि कितना डाउन है। हिस्टोरिकल मूव में जाते हैं और आपको मंथली में देख सकते हो आप, मंथली में अराउंड देखा जाए तो अप्रैल मंथ में दो परसेंट गिरा था और मई में चार परसेंट गिर चुका है, तो टोटल मिला के छः परसेंट हो गया है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि पंद्रह परसेंट गिर सकता है, लेकिन यहाँ से फर्दर चार परसेंट तो ईजिली गिर सकता है Nifty. और चार परसेंट का अगर हम एस्टीमेट लगाएं तो Nifty में अराउंड टारगेट जो आता है वो करीब करीब आप मान के चलिए कि एक नया स्विंग लो बनाने के लायक तो है ही। ठीक है, तो यहाँ से अगर कोई भी गिरावट फर्दर एक्सटेंड होती है तो ये आपके लिए टारगेट है। इस टारगेट से ये एक बार Nifty बाउंस बैक कर सकता है, यानी नया स्विंग बनने के चांसेस is very high. ठीक है, अब सब कुछ डिपेंड करेगा ग्लोबल मार्केट पे। अगर यहाँ से नैस्डैक डाउ जोन्स फर्दर तीन तीन चार चार परसेंट बाउंस हो जाते हैं तो फिर हो सकता है कि हम सोलह हज़ार पचास या सोलह हज़ार के लेवल से ही बाउंस बैक दिखा दें। ठीक है, तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको दिमाग में रखने हैं अगले वीक के लिए, जो कि आपके काम आएंगे। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।